गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, आज हम हिंदी में कक्षा दसवीं में पद्य खंड में कबीर की साखी हम देखेंगे। पहले हम कबीर जी के बारे, जीवन के बारे में देख लेते हैं कि उनका जीवन है वो कैसे गुजरा था। कबीर जी का जन्म है वो विधवा ब्राह्मणी के गर्भ से हुआ था। कबीर जी का जो जन्म है वो विधवा ब्राह्मणी के गर्भ से हुआ था, यानी कि जो ब्राह्मणी थी वो विधवा थी। उन्होंने लोक लाज की डर से कबीर को लहरतारा नाम का एक तालाब था उसके किनारे छोड़ दिया था। जो कबीर, जो विधवा ब्राह्मणी थी जिसके गर्भ से कबीर का जन्म हुआ था, उन्होंने लोक लाज की डर से, यानी कि लोग क्या कहेंगे उसके डर से उनको, यानी कि कबीर को लहरतारा नाम का एक तालाब था उसके किनारे छोड़ दिया था। यहाँ पर कबीर जी बचपन से ही अनपढ़ थे। उनकी जो साखियाँ, जो काव्य है वो उन्होंने मौखिक रूप के रूप में सबके सामने प्रस्तुत किए हैं। कबीर जी बचपन से ही अनपढ़ थे, तो उनके जो साखियाँ, जो हमारे अभ्यासक्रम में साखियाँ, जो काव्य है वो सारे उन्होंने मौखिक रूप यानी कि बोल के गा के सबको सुनाए हैं। ये जो साखियाँ और काव्य है वो उनके शिष्यों और अनुयायियों ने लिखित रूप प्रदान किया है। जो साखियाँ और जो काव्य है वो उनके शिष्य और उनके साथ अनुयायी यानी कि उनके जो शिष्टाचार पे चलने वाले जो लोग हैं उन्होंने लिखित रूप यानी कि उन्होंने लिखा है। कबीर की जो भाषा है वो सधुक्कड़ी भाषा है, यानी कि जो कबीर की भाषा थी वो सधुक्कड़ी। एग्जाम में क्वेश्चन आ सकता है कि कबीर की भाषा कौन सी है, तो सधुक्कड़ी भाषा। यहाँ पर कक्षा दसवीं में पद्यखंड एक पे कबीर की आठ साखियाँ दी गई है पहले भाग में, यानी कि हम पार्ट वन में पहली जो चार साखियाँ है वो देखेंगे, उसके बाद में दूसरी चार साखी। ऐसी बानी बोलिए मन का आपा खोए, अपना तन शीतल करे औरन को सुख होए। कस्तूरी कुंडली बसे मृग ढूंढे बन माही, ऐसे घटी घटी राम है दुनिया देखे नाही। जब मैं था तब हरि नहीं, अब हरि है मैं नाही। सब अंदरिया मिट गया जब दीपक देखा माही। सुखिया सब संसार है खाए अरु सोवे, दुखिया दास कबीर है जागे अरु रोवे। यहाँ पे हम एक एक जो साखियाँ है वो समझेंगे और नीचे मैंने यहाँ पे उसका भावार्थ भी लिखा हुआ है। पहली साखी, ऐसी बानी बोलिए मन का आपा खोए, अपना तन शीतल करे औरन को सुख होए। बानी यानी कि बोला, बोली, बोलना। जो हम बोली या भाषा बोलते हैं उसे बानी कहते हैं। आपा यानी कि अहम, अहंकार, घमंड। खो यानी कि त्याग करना। शीतल यानी कि ठंडा, अच्छा। औरन यानी कि दूसरों को, हो यानी कि होना। ऐसी बानी बोलिए मन का आपा खोए, अपना तन शीतल करे औरन को सुख होए। यहाँ पर जो कबीर जी है वो कहते हैं कि मन का आपा खोए यानी कि अपने मन में जो अहंकार घमंड है उसका त्याग करके ऐसी वाणी बोली यानी कि ऐसी बोली बोलनी चाहिए, अपना तन शीतल करे, जिससे हमारा तन मन अच्छा रहे, शीतल रहे, ठंडा रहे। लेकिन जो सुन रहा है औरन को सुख हो, यानी कि जो सुन रहा है यानी कि दूसरों को उससे सुख मिले, उसके सुख हो, खुशी हो, ऐसी बोली बोलनी चाहिए। दूसरी बार समझा रही हूँ, ऐसी बानी बोलिए मन का आपा खोए, अपना तन शीतल करे औरन को सुख होए। अपना जो अहंकार है यानी कि मन का जो अहंकार घमंड है उसका त्याग करके ऐसी वाणी बोली यानी कि ऐसी बोली बोलनी चाहिए, अपना तन शीतल करे यानी कि जिससे हमारा तन मन तो अच्छा रहे, ठंडा रहे, औरन को सुख होए, उसके साथ दूसरों को भी सुख मिले यानी कि सुख हो। दूसरी जो साखी है वो कस्तूरी कुंडली बसे मुगडुंडे बनवाही, ऐसे घटी घटी राम है दुनिया देखे नाही। कुंडली यानी कि नाभि, जो पेट के बीच में नाभि होती है उसे कुंडली कहते हैं। मृग यानी कि हिरण, घटी घटी यानी कि कण कण, वन यानी कि वन। कस्तूरी कुंडली बसे मृग ढूंढे बन माही यानी कि यहाँ पर कबीर जी ने कहा है कि जिस प्रकार कस्तूरी हिरण आता है, कस्तूरी हिरण एक हिरण की प्रजाति है, यानी कि जो कस्तूरी हिरण आता है वो कस्तूरी की खुशबू को जिस प्रकार ढूंढता रहता है यानी कि ढूंढता फिरता है, जबकि वह खुशबू उसकी नाभि में ही विद्यमान है। कस्तूरी कुंडली बसे मुगडुंडे बनवाही यानी कि जो कस्तूरी हिरण है मुग ढूंढे बनवाही, कस्तूरी कुंडली बसे मुग ढूंढे बनवाही यानी कि जो कस्तूरी हिरण है वो कस्तूरी की खुशबू को जिस प्रकार ढूंढता फिरता है, जबकि वह सुगंध खुशबू उसकी नाभि में ही विद्यमान होती है यानी कि उसकी नाभि से ही आती है। परंतु वह इस बात से बेखबर होता है, जो कस्तूरी मृग है वो इस बात से बेखबर है कि जो कस्तूरी की खुशबू है वो उसकी नाभि से ही आती है, इस बात से बेखबर है। इसी प्रकार संसार के जो संसार के ऐसे घटी घटी राम है यानी कि इसी प्रकार संसार के कण कण में ईश्वर विद्यमान है यानी कि ईश्वर है वो विराजमान है, यानी कि संसार के हर एक कण कण में ईश्वर है। राम यानी कि ईश्वर। दुनिया देखे नहीं यानी कि इस संसार के कण कण में ईश्वर विद्यमान है और मनुष्य इस बात से बेखबर, दुनिया देखे ना यानी कि मनुष्य इस बात से बेखबर होकर ईश्वर को देवालयों, तीर्थों और मंदिरों में ढूंढता रहता है। अगर यहाँ पे कबीर कहते हैं कि अगर भगवान को ढूंढना ही है तो अपने मन में ढूंढो। फिर से कस्तूरी कुंडली बसे मुगुंडे बनमाही, ऐसे घटी घटी राम है दुनिया देखे नहीं। यहाँ पर कबीर जी कहते हैं कि जिस प्रकार कस्तूरी हिरण कस्तूरी की खुशबू को जिस प्रकार ढूंढता फिरता है, जबकि वह खुशबू सुगंध उसकी नाभि में ही विद्यमान होती है, परंतु वह इस बात से बेखबर होकर होकर वो ढूंढता ही फिरता है। इसी संसार के, इसी प्रकार संसार के कण कण में ईश्वर विद्यमान है और मनुष्य इस बात से बेखबर होकर ईश्वर को देवालयों, तीर्थों और मंदिरों में ढूंढता रहता है। ईश्वर को ढूंढना ही है तो अपने मन में ढूंढो, ऐसा कबीर जी कहते हैं। यहाँ पे तीसरी जो साखी है वो हम देखेंगे। जब मैं था तब हरि नहीं, अब हरि है मैं नाही, सब अंदरिया मिट गया जब दीपक देखा माही। शब्दार्थ में मैं, मैं यानी कि हम नहीं, लेकिन मैं यानी कि अहंकार, अहम, घमंड, उसे मैं, मैं ये कर सकता हूँ, यानी कि वो घमंड दिखाता है। अहंकार घमंड का मतलब होता है मैं। हरि यानी कि ईश्वर, परमेश्वर। अंधारिया यानी कि अंधकार। दीपक यानी कि ईश्वर के रूप में दीपक को लिया गया है। यहाँ पे जब मैं था तब हरि नहीं, अब हरि है मैं नहीं, सब अंदरिया मिट गया जब दीपक देखा माही। जब इस हृदय में अहंकार था, यहाँ पे क्या गया, जब मैं था, मैं यानी कि अहंकार, जब इस हृदय में अहंकार घमंड था तब इसमें तब हरि नहीं, यानी कि तब इस हृदय में परमेश्वर का वास नहीं था। अब हरि है मैं नहीं, परंतु इस हृदय में जब अहंकार नहीं है तो उसमें प्रभु यानी कि ईश्वर का वास है। सब अंदरिया मिट गया जब दीपक देखा माई, यानी कि जब ईश्वर के यानी कि परमेश्वर के रूप में मुझे दीपक के दर्शन हुए तो अज्ञान रूपी अंधकार अहंकार का विनाश हो गया। जब मैं था तब हरि नहीं, जब हरि है मैं नहीं, सब अंदरिया मिट गया जब दीपक देखा माही। फिर से समझा रही भावार्थ, जब मैं था यानी कि जब मेरे हृदय में अहंकार घमंड था तब उसमें हरि का वास नहीं था। अब हरि है मैं नहीं, यानी कि जब इस हृदय में हरि मतलब अहंकार नहीं है तब उसमें हरि का वास है। सब अंदरिया मिट गया जब दीपक देखा माई, जब परमेश्वर के रूप में मुझे दीपक के दर्शन हुए तो अज्ञान रूपी जो अहंकार था मेरे हृदय में उसका विनाश हो गया। चौथी साखी है, सुखिया सब संसार है खोए अरु सोवे, दुखिया दास कबीर है जागे अरु रोवे। सुखिया यानी कि सुखी, अरु यानी कि अज्ञान रूपी अहंकार, सोवे यानी कि सोवे यानी कि सोए हुए हैं, दुखिया यानी कि दुखी, रोवे यानी कि रो रहे हैं। सुखिया सब संसार है खोए अरु सोवे, दुखिया दास कबीर है जागे अरु रोवे। यहाँ पे जो कबीर जी है वो क्या कह रहे हैं कि सुखिया सब संसार है, यानी कि जो संसार के लोग हैं वो अज्ञान रूपी अंधकार में डूबे हुए हैं, अपनी मृत्यु आदि से बेखबर हो सोए हुए हैं। सुखिया सब संसार है खोए अरु सोवे। यानी कि जो संसार के लोग हैं वो अज्ञान रूपी अंधकार में डूबे हुए हैं, अपनी मृत्यु आदि से बेखबर अनजान सोए हुए हैं। ये सब देखकर दुखिया दास कबीर है, यानी कि ये सब देखकर कबीर दुखी है और वे रो रहे हैं। वे प्रभु को पाने की आशा में चिंता में जागते रहते हैं। हम फिर से चार साखियाँ का भावार्थ हम देखेंगे। ऐसी बानी बोलिए मन का आपा खोए, अपना तन शीतल करे औरन को सुख होए। हमें अपना मन के जो अहंकार है उसका त्याग करके हमें ऐसी बानी बोलनी चाहिए जिससे हमारा तन मन तो शीतल अच्छा रहे, लेकिन दूसरों को भी, सुनने वालों को भी सुख हो। हमें ऐसी बानी बोलनी चाहिए। कस्तूरी कुंडली बसे मुख ढूंढे बन माही, ऐसे गटी गटी राम है दुनिया देखे नहीं। जो कस्तूरी हिरन होता है, यहाँ पे कवि कहता है कि जो कस्तूरी हिरन होता है वो कस्तूरी की खुशबू को यहाँ वहाँ ढूंढता रहता है, लेकिन जो कस्तूरी की खुशबू है वो उसकी नाभि में ही विद्यमान है, वो इस बात से बेखबर है। इसी प्रकार जो संसार के कण कण में ईश्वर विद्यमान है, लेकिन मनुष्य है वो इस बात से बेखबर होकर वो ईश्वर को देवालय, तीर्थों और मंदिरों में ढूंढता फिरता है। यहाँ पर कबीर कहते हैं कि अगर ईश्वर को ढूंढना ही है तो अपने मन में ढूंढो। जब मैं था तब हरि नहीं, अब हरि है मैं नहीं, सब अंदरिया मिट गए जब दीपक देखा माही। जब इस हृदय में हरि का वास, जब इस हृदय में अहंकार था तब उसमें हरि का वास नहीं था। जब इस हृदय में अहंकार नहीं है तो उसमें हरि का वास है। जब इस हृदय में अहंकार नहीं है तो उसमें हरि का वास है। सब अंदरिया मिट गया जब दीपक देखा माई। यानी कि इस परमेश्वर के रूप में जब मुझे दीपक के दर्शन हुए तो मेरे अंदर, मेरे हृदय का जो अज्ञान रूपी जो अहंकार था उसका विनाश हो गया। अहंकार यानी कि अंधरिया, यानी कि अज्ञान रूपी जो अंधारा अंधियारा था, अहंकार था, उसका विनाश हो गया। सुखिया सब संसार है खाए अरु सोवे, दुखिया दास कबीर है जागे अरु सोवे। यानी कि यहाँ पे कबीर जी कहते हैं कि जो संसार के लोग हैं वो अज्ञान रूपी अंधकार में डूबे हुए हैं, अपनी मृत्यु आदि से बेखबर सोए हुए हैं। ये सब देखकर कबीर जी यहाँ पर दुखी है और वे अपने प्रभु ईश्वर को पाने की आशा में, चिंता में जागते रहते हैं। यहाँ पर फिर से चार साखियाँ समझने के लिए फटाफट बोल लेती हूँ, आप देख लेना एक बार। ऐसी बानी बोलिए मन का आपा खोए, अपना तन शीतल करे औरन को सुख हो। यानी कि हमें ऐसी बोली बोलनी चाहिए, अपना मन का जो अहंकार है उसका त्याग करके ऐसी बोली बोलनी चाहिए जिसे हमारे तन मन तो अच्छा रहे, लेकिन उसको सुनने वाले यानी कि दूसरों को भी सुख मिले। कस्तूरी कुंडली बसे मुख ढूंढे बनमाही, ऐसे कटी कटी राम है दुनिया देखे नहीं। यानी कि जो कस्तूरी मृग होता है वो कस्तूरी की खुशबू को यहाँ वहाँ ढूंढता फिरता है, लेकिन वो कुछ कस्तूरी की खुशबू है वो उसकी नाभि में ही विद्यमान होती है, यानी कि उसकी नाभि से ही आती है। यानी कि वो जो कस्तूरी हिरन है वो इस बात से बेखबर है। उसी प्रकार संसार के कण कण में ईश्वर यानी कि ईश्वर होते हैं, लेकिन इस बात से मनुष्य बेखबर होकर ईश्वर को देवालय, तीर्थों और मंदिरों में ढूंढता फिरता है। यहाँ पे कबीर कहते हैं कि अगर भगवान को ढूंढना ही है तो अपने मन में ढूंढो। जब मैं था तब हरि नहीं, अब हरि है मैं नाही, सब अंधरिया मिट गया जब दीपक देखा न माही। जब मैं था यानी कि जब इस हृदय में अहंकार था, घमंड था, उसमें हरि का वास नहीं था। जब इस हृदय में अहंकार नहीं है तो उसमें हरि का वास है। सब अंधरिया मिट गया जब दीपक ने देखा माही। परमेश्वर के रूप में जब दीपक के दर्शन हुए तो सब अज्ञान रूपी अंधकार था उसका विनाश हो गया। सुखिया सब संसार है खाए अरु सोवे, दुखिया दास कबीर है जागे अरु रोवे। यानी कि सुखिया सब संसार है यानी कि संसार के लोग हैं वो अपने अज्ञान रूपी अंधकार में सोए डूबे हुए हैं, अपनी मृत्यु आदि से बेखबर सोए हुए हैं। ये बात ये सब देखकर जो कबीर है वो दुखी है और वे अपने प्रभु को पाने की आशा में चिंता में जागते रहते हैं। तो ये पार्ट वन था, उसमें पहली हमने चार साखियाँ देखी। पार्ट टू में हम दूसरी चार साखियाँ देखेंगे। आगे पार्ट टू आपको मिल जाएगा दूसरे दिन के।